दूसरे पुत्र की प्राप्ति के लिए महादेव देवी पार्वती को देते हैं पुन्यक प्रत का सुझाओ उधर देवर्शी नारत द्वारा देवरा जिंद्र को सूचना मिलती है गजासुर द्वारा किये जाने वाले घोर तपकी और इधर संकल्प के पूर्व ही हो जाता है देवी पार्वती का पुन्यक प्रत खंडित अब आगे आज मेरे व्रत के आरम का शुब मूरत बीद किया मेरा व्रत आरम होने के पूर्वी खंडित हो गया मुझे शमा करना प्रिये भूल हुई आप अपना व्रत कल भी प्रारम कर सकती है मैं वचन देता हूँ अब मेरे खारंड आपके व्रत में कोई विगर नहीं होगा सत्य ना कहना तो हमें आता नहीं और असत्य वो भाता नहीं इस क्यलाश में है कोई ऐसा गर्ण चुके वल तुम्हारी बात सुन सके और आज तो नंदी ने तुम्हारे व्रत में ही विगन डाल दिया ऐसे ही विगन होता रहेगा तो तो कैसे पून करोगी तुम अपना व्रत कैसे प्राप्ट करोगी सम्तान सकी तुम्हारी मैंने निन्ने ले लिया है मैं अपना व्रत यहां से कहीं दूर किसी एक कांथ स्थान में करूँगी जहां उसमें विग में डालने वाला कोई नहीं होगा УौM u OCB ឭ्वटे वासुदेवाई नहीं अपना बदे बासुदेवाई अम नहीं हो घुटे वासुदेवाई फोन्यम्हों पांते वासु देवाई ओ मं नहीं वासुदेवाई ओ में आम, बदे वासुदेवाई अक्ते बेष्टे नेतन गहती एँम्नमों भगत्वें रसी लेंग छीसमे एँम्नमों भगत्वें रसी सहां आन्दी लिहीं Participbell पर प्रकृत्थे उन्मों भगतें रसी लोगन네 पोषीजी झाल झाल यह तुम्हारी नहीं, मेरी भी परिक्षा है पार्वती, तुमसे दूर रहना तो मेरे लिए भी अत्यंत कठिन है, तुम्हारे बिना तो मैं भी अपूर्ण हूं पार्वती तुम्हार्ण कानाथ है, यह तुम्हार पार्वती यह तुम्हार्ण तुम्हार्ण ओम नमो भग्वते वासुदेवाई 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 देवी पार्वती की इतनी परिक्षा क्यों नजानी स्वामी योग नित्रा से कब जागेंगे ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 नाक्स देवी पार्वती का व्रत पूर होने का समय निकट आ गया है और कितनी प्रतीक्षा करनी होगी उन्हें तेवी पार्वती शान्ताकारं भुजगशयनं पत्मनाभं सुरेशं विश्वाकारं गधन सद्रिशं मेगवर्ण शुभांगं लक्ष्मी कांतं कमल नयनं योकिर्ध ध्यान गम्यं वंदे विष्णुम्भवभय हरं सर्व लोग कर्ण। देवी पार्वती आपका व्रत सफल होगा आपने द्रड़ता और निष्ठा के साथ पुन्यक वरत पूर्ण किया। इसलिए आपके इच्छा पूर्थी करने मेरा कर्तव वे है। आप जो भी वर्दान मांगें, मैं वो अवश्यत होगा। प्रभू, मुझे एक ऐसी संतान का वर्दान दीजिये, जो ब्रह्मदेव की तरह ज्ञानी है। आपके तरह तेजस्वी और निपुन्य। और मेरी स्वामी शिवशंकर के समान, निर्मय और स्नेही। अर्थात त्रीमूर्थी के समक्ष गुण होस। तथास्थी। तथास्थी। टेज़ के पयाँ है। निरकंट? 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 नन्हे पक्षी, मेरा एक कारे करोगे, मेरे स्वामी मेरे महादेव से जाके कहोगे कि उनकी पार्वती अत्यान शुप समाचार लेकर उनके निकट लोड रही जाओ नीलकर्ट, जाओ पार्वती, मुझे आभास हो गया हमारे विरह के पनपीत गए आप लौट रही है आपका स्वागत है प्रिये इतने वर्शों के तपस्या के बाद भी महादेव नहीं आए अब मुझे उन्हें विवश्च करना ही होगा इतने विवश्च करना ही है प्रभू हम आपके गण है प्रभू हमने खीर खाई अवश्च है किन्तु किन्तु कभी पकाई नहीं हमें समझ ही नहीं आ रहा है से पकाई कैसे किन्तु नंदी देवी पारवती ने तुम्हें कितनी बार खीर पका कर खिलाई है तो तुमने उन्हें खीर पकाते आवश्य देखा होगा हाँ प्रभू देखा तो आवश्य है किन्तु कभी कभी समझा नहीं प्रभू हमारी द्रश्टी तो सदैफ, सदैफ खीर पर होती थी, उसको पकानी की विधी पर नहीं शमा करें प्रभू इतने वर्षों के तब के बाद यहां लोड रही है देवी पार्वती, उनका उच्छी स्वागत मेरा कर्तव्य है उनके लिए दी खीर मुझे ही पकानी होगी, तो मैं ही पकाऊँगा प्रभू खीर पकाएंगे? अवश्य प्रभू कितना कठीन हो सकता है खीर पकाना? गुड़, दूद और चावल का ही तो मिश्रन है उसे चूले पिरखतो, बस पक गई खीर? हाँ प्रभू, बस ऐसा ही है पदे जिल, पदे जिल, पदे जिल तो त्यारी आराम कीजिए तूद गुड चावल चावल रभू, कदाचि चूले की आज पर रखकर इस घोल को हिलाना भी पड़ता है कोरि पुनर आगमन की खड़ी आ गई हर्श लहर कैलाश गिरिछ आ गई पारवति शंकर का प्रेमती विशेष खीर उमा के लिए बना रहे महेश पग गई खीर इतना सरलकारिय था ये हाँ प्रभू सरलकारिय था इस खीर को एक पातर में उलटकर सजा दो मैं ये देखने जा रहा हूं कि अन्या प्रवंद उचित परकार से हो हैं या नहीं आवश्य प्रभू आवश्य प्रभू खर Vorsो हो ए या थान धर के निर केक नो संड़ करें.. रख तने लगन्ही जैब उन्हीं क्रिख्षिए single यह और जाु करें लिए कई दिवे वर्षों के कठोर व्रत के बाद कैलाश लाट रही है पारवदी उनके स्वागत के लिए संपून कैलाश को सज्जित कर दो उसे देखकर वो अपने सभी कष्ट भूल जाए अवश्य प्रभू अब तो क्या लाश के बहुत निकट पहुच गई हुँ ने सुनो तुमारे कारण मेले तालन तुदी होदा प्रभू आप नितिन लगिये मैं बली ताउदानी पूला ताला ताल्या तलूंदा आप पड़ देती है आप यह तुमारी साफधानी अभी आनंद उठालो फिर जब पारवती हाएगी तो उन्हें बताऊंगा कि उनके पीछे ऐसे धान रख रहे थे तुम कैलाश का आप यह तुमारी सुपती है आमक्षिवााय आमक्षिवाय आमक्षिवाय अप्रूमारी सीद्ग प्रूह जिस कजासूर को हम तेवता भी नहीं रूप पा है उसके कढ़रता और थुष्द्रभाव सिव इस प्रकृति को नश्ट होने से केवल और केवल, डेविश्वर महादेव ही रोक सकते हैं. मुझे देखकर आपके मुख पर आये आनत को देखने के लिए ललाई थो मैं स्वामी. कराम माता, माता इतने समय के बाद आपके दर्शन पाकर हम धन्य हो गए आपके स्वागत के लिए प्रभु ने स्वाम सज्या कराई हैं माता, माता जब आप यहां नहीं थी, तो हम पल-पल आपका ही इस्मरन करते थे. मैं भी आप सभी को देखकर अत्यंत प्रसंद। किन्तु नंदी, स्वामी कहा है? माता प्रभु तो यह रहे हैं? कहां? वहां तो कोई भी नहीं. माता प्रभु तो यहीं थे, पता नहीं कहां चले गए. हो सकता है, ध्यान में हो. जाहिए, देखकर आईए. जी. माता प्रभु कैलाश में कहीं भी नहीं है. माता प्रभु कैलाश में कहीं भी नहीं है. यह व्यर्द की चिंता है? या एक स्थ्री का सहज ग्यान? क्या कोई आईद? नहीं, नहीं. देवादी देव का कोई आईद कैसे कर सकता है? फिर भी मुझे यसा अभास क्यों हो रहा है? जैसे कुछ तो आईद कर, गठा. गठा. माते! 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 माते, क्या हो गया, माते? तुमने मालाए? काली? जित्वी में अंदतालतादी आए? यह कैसा संकता? माता! प्रभू कहा है? प्रकाश कान्त… अर्थत… श्रिष्टी कान्त. शांत हो जाए आप सभी. श्रिष्टी का कोई अनिश नहीं हो सकती. आप सभी बाहर जाकर प्रतीक शक दिजिए. इस विकर पर स्थिती में मेरे भ्राता विष्णु देव ही मेरी साहता कर सकती है. नमु विरूपेभ्यू, विश्वरूपेभ्यास्चवू, नमख्यू. भ्राता श्री हरी, यह कैसा संकट है। संसार में ये अंदकार क्यों चागए ने मेरे स्वामी कहा है उन्हें कुछ हुआ है कि गजासूर ओम नमाशिवाए गजासूर मैं तुम्हारे तब से प्रसंद हुआ है तुम्हारे तब के तेज से तो तीनों लोग असरक्षित हो उठे हैं इसलिए आप अपना तब समाफ करों प्रणाम भूले नाथ नजानता था आप मेरा तब सफल करने अवश्य आएंगे कहो क्या वर्दान चाहिए सब कुछ चाहिए मुझे आप चाहिए भूले नाथ आप मेरे उदर में सदा के लिए तुम मांग रहे होगा उसका क्या परिनाम होगा क्या थे तुम्हें क्या थे प्रभू कभी तुम मांग रहा हूँ यदि आप मेरे उदर में रहेंगे तो आपकी उर्जा से सुरक्षित निलोग नमर और सर्वशक्तिमान बन जाओंगा मैं स्रश्टी ही नहीं सर्वत्र ब्रह्मान पर राज करूँगा मैं सर्वत्र इसमान रखोगा जासूर लालच का मरी नाम सदा बुरा होता है नालच व्यक्ति के पतन का कारण बनता है इसलिए तुम्हारी भलाई जी में हैं कि तुम कोई अन्य वर मांगो रहा है आप ही का भक्तू बोले नाथ जो मांगा है उसी पर अडग रहूँगा कठोड तब कर ये वर्दान लिया है मैंने इसी का पूर कीजिए प्रभो कैसी दूइदा है ये इसका वर्दान तु मुझे आपसे तूर कर देगा उमा मुझे तुम्हारे विवेक पर दुख है किन्तु यदि तुम ये चाहते हो यही पाऊगे किन्तु तुम्हारी इच्छा पूर्ण करने के पूर्व मैं कैलाश जाकर देवी पारवती से भेट करना चाहता हूँ वो वहाँ मेरी परतिक्षा कर रही है नहीं प्रबो सरव प्रथम आपको मेरा वर्दान पूर्ण करना होगा बस गजासुर मैं लंबे समय से पारवती से तूर रहा हूँ मेरा आगरे है कि मुझे उनसे एक बार भेट करने जाने दो मैं शेगर लाटा हूँ नहीं ओले लाट नहीं मैंने भी वर्षों तक तपस्या कर ये बर्दान प्राप किया है आप इसे अभी पूर्ण कीजिए इसी छण इसी पल आप मेरे उदर में स्टित हो जाएए आज आईए प्रभू आज आईए आज आए आए आम आस्ष्व आए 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 अ वज प्हार्व पार अप्हार्व कोरиков करता है ब 두क मत ने एंप भंक rouआ मकश प्हार्व कोई मेरे सौमी मिने महादेव को मुझसे बिलब नहीं कर सकता जब तक पुत्रकार्थिके अपने कर्तब्वे को निभा कर लौट नहीं आता आपको एक और पुत्र का सुख पराप्त होगा